सेमसंग ने बहुत जल्द इंडिया पर लॉंच करने वाला है उसका एस सीरीज का ब्रैंड नी स्मार्टपून सेमसंग लक्षी एस ट्वेंटी वान एफी फाइब जी स्मार्टफून तो आज इस वीडियो में इसका सारा स्पेसिपिक एसान लॉंच डेट उसी के साथ स्मार स्मार्टफून की तरफ तो कैसा रहने वाला स्मार्टफून जानले के लिए वीडियो अब लस्त तक जुरू देखते रहिए मैं उस संजोई आप देख रहे हैं मिस्टर संजोई यूट्यूब चैनल अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना उसी के साथ उनको कर लीजिए सबसकाईब जाए बेल को जुरुम आल में कलिक करना पहला में बात करना चाहूंगा स्मार्टफून की ओलेंट दिजाइन के बार दे चीहां पार फूल Libre यूज करने वाला हो थोड़ा सा हाड रहने वाला विए इतना जल्दी क्रैसेज वगरण नहीं आने वाला है स्मार्ट फुन की पीछे की तरफ रहने वाला है ट्रिपल कैमेरा से टाफ एलेडी फ्लैस और यहां पर रहने वाला है इन डिस्प्ले tha finger Fin sensor तो के तरब देखा जाए तो स्मार्टफून आने वाला सेंटर फिंचोल डिस्प्रेइं के साथ स्मार्टफून पतला और हलका वी होने वाला एक ंजर फ्रेंडली इस्पर्फून होने वाला है तो यूज करने में कुछ भी रिकत नहीं आने वाला चली इसके बाद कहीं स्मार्टफून की डिस्प्ले के बारे में जो स्मार्टफून आने वाला है 6.4 इंच फूल-HD-PLAS Super AMOLED डिस्प्ले के साथ उसी के साथ यहां पर रहने वाला है HDR10-PLAS का सापोर्ट और Widevine A1 का सापोर्ट रहने वाला है अब OTT है शमार्टफून की चिप्षेटके बारे में यह मैं स्मार्ट फुन फोने वाल है यहां कि ग्लोबाल हर्शन एग आहें रहिने वालह ए और चिप्सेत के अनगा सपूर्ट करने वाला इंड्じजो स्मार्टफून हाने वालाई यह itäपने ढूने वाला कologia तो आप मानके चल सकते हैं स्मार्टफोन के अंदर तगड़ा लेविल का मिलने वाला है चलिए इसके बात के दिए स्मार्टफोन की कैमरे कवार में जो स्मार्टफोन आने वाला है पीछी की तरफ ट्रिप्रल कैमेरा सेट आप के साथ प्राइमरी जो सिंसर रहने वाला है 64 Megap 12 Megapixel का आल्ट्रावड और 5 Megapixel का देफ्थर आने वाला है तो स्मार्टफोन के अंदर चो कैमेरा पाफ़ेस्ट मिलने वाला है मैं कहने वाला हूँ प्राइस के सबस्टे बहुत ही अच्छा है संसंग का कैमेरा तो आप आग बंद करके विस्बास कर सक तो स्मार्टफोन के अंतर टॉप लेविल का कैमेरा मिलने वाला है प्राइस के सबसे और यहां पर मिल जाएगा 32 Megapixel का सेल्फी तो सेल्फी कैमेरा और रियर कैमेरा बहुत ही अच्छा मिलने वाला है स्मार्टफोन के अंदर बात कहाई स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में जो स्मार्टफोन चली इसके बाद बात कहाई स्मार्टफोन की राम बेरे में जो स्मार्टफोन आने वाला है दो घ्रिंट रैम के साथ 6GB 120 एट जी वाला वे और 8GB 250 शीवाला फिरेंट LPDDR5 का राम रहने वाला है और जो स्मार्टफोन के अंदर राम का स्विट बहुत ही फास्ट रहने वाला है उसी के साथ यह स्मार्टफोन आने वाला है इन बोक्स एंड्रोइड 11 के साथ हां जी यह स्मार्टफोन एंड्रोइड 12 के साथ नहीं आने वाला है उसी के साथ यह इंडिया पर नॉक सेकुरेटी मिल जाएगा 3.5 अडियो जैक नहीं रहने वाला यहां पर रहने वाला है डूल स्टीडियो स्पीकर और इन डिस्प्ले स्मार्टफोन के आंदर जो स्मार्टफोन मिल रहा है बहुत ही बढ़िया रहने वाला है तो चली इसके बात करते हैं स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में बहुत सब्सक्राइब बात करते हैं स्मार्टफोन कव इंडिया पर लॉंच होने वाला है 45,000 रूपीज के आसपास में इंडिया पर लॉंच हो सकता है इमें लिक्स के मतविक में आप लोगों के साथ से आर करो ऐसे भी एक अंफर्म लॉंच डेट नहीं है चलिए इसके बाद में बात करता हूं स्मार्टफून कैसा रहने वाला है दिखा जाए गेमार के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा उमिद करता हूं मैंने अपका सारे डाउट के लियर कर दिया अगर आपको वीडियो पस्तंद आता है तो एक लाइक करना उसे के साथ चलेंग को कर लीचे सबस्काइब नोटिमी के साथ वेल को चुरू और में किलिक करना तो आज के लिए इतना है अगले फ्रेस वीडियो में तब तक के लिए Bye friends Take care friends